Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग जो हमने प्रैक्टिस क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट की हुई है उसके अंदर आज हम थर्ड वीडियो डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी चैनल के ऊपर दो वीडियोस इस प्रैक्टिस सेट की आ चुकी हैं और जो भी हमारे चैनल से नया जुड़ा है आप लोगों को पता होना चाहिए कि हम बहुत लंबे टाइम से इकोनॉमिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं। लास्ट ईयर का H P S C P G T economics का क्वेश्चन पेपर हमारे चैनल पर आपको फ्री का सोल्व मिल जाएगा और हमने एच पी एस सी का सब्जेक्टिव पेपर भी डिस्कस एक बार कर लिया है कि किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं और आपको कैसे उसको अटेम्प्ट करना है। इसके अलावा मैं आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ कि H P S C P G T economics का काफ़ी सिलेबस आपका के वी एस और एन वी एस से मिलता जुलता है और के वी एस और एन वी एस के बहुत सारे क्वेश्चन पेपर हम चैनल पर सोल्व कर चुके हैं और टेलीग्राम चैनल पर आपको पी डी एफ भी मैंने प्रोवाइड करा दी है। अगर आप चाहते हो जुड़ना हमारे टेलीग्राम चैनल से तो economics bydd हमारे टेलीग्राम चैनल का नेम है, तो आप हमसे वहाँ जुड़ सकते हैं क्योंकि वहाँ पर जो भी टॉपिक हम यहाँ डिस्कस करते हैं आपको पी डी एफ मिल जाएगी। इसके अलावा आप लोग मुझे बोल रहे थे कि ये जो मैं प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस करा रही हूँ ये हिंदी मीडियम में भी कराऊँ। मेरे पास अभी ये जो माइक्रो इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चंस हैं ये सिर्फ अभी मेरे पास इंग्लिश मीडियम में ही अवेलेबल है, लेकिन आगे जो भी मैं क्वेश्चन पेपर्स कराऊंगी वहाँ मैं ट्राई करूँगी कि मुझे हिंदी मीडियम का भी क्वेश्चन पेपर मिले तो मैं आपको मैं हिंदी मीडियम में भी कराऊंगी, लेकिन अभी आपको ये प्रैक्टिस सेट तो इंग्लिश मीडियम में ही करना पड़ेगा। मैं ट्राई करूंगी कि आप लोगों को भी, हिंदी मीडियम वालों को भी मेरा समझ आए। आप इस क्वेश्चन पेपर में मेरे साथ कोऑपरेट करना। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन जो रहेगा वो ये रहेगा question number seventy eight. Question number seventy eight में देखो क्या बोला गया है, if the portion of income spend on a good remain the same as income increase. तो आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन में क्या पूछा है उसने कि अगर एक पर्सन है उसकी जितनी इनकम इंक्रीज हो रही है उतना ही वो एक्सपेंडिचर इंक्रीज करे, खर्च इंक्रीज करे, तो उसकी इनकम की इलास्टिसिटी बताओ। अब आप बताओ अगर आपकी इनकम सौ रुपये से बढ़े और आप अपना एक्सपेंडिचर भी सौ से बढ़ाते हो तो यहाँ पर आपकी इनकम इलास्टिसिटी क्या आएगी, वन ही तो आएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन। इसमें बोला गया है कंज्यूमर सरप्लस बताओ। पहले आपको पता होना चाहिए कंज्यूमर सरप्लस क्या होता है। एक कंज्यूमर की विलिंगनेस टू पे में से हम क्या करते हैं, एक्चुअल पे को माइनस कर देते हैं। जैसे मैं मार्केट गई, मैं किसी कमोडिटी के लिए टेन रुपीज़ देने को तैयार हूँ, लेकिन मार्केट में वो एक्चुअल में सिक्स रुपीज़ की है, तो यहाँ पर मेरे पास चार रुपये कंज्यूमर सरप्लस बचेगा। तो इस क्वेश्चन में भी देखो एक कंज्यूमर की जो विलिंगनेस टू पे है वो कितनी है, ओ डी ई एक्स है, और एक्चुअल में जो उसे पे करना पड़ा वो कितना करना पड़ा, ओ पी ई एक्स। तो यहाँ पर इसको इसमें से मैं माइनस करूंगी तो मेरे पास क्या बचेगा, डी पी ई। ये वाला जो हिस्सा होता है ये आपका कंज्यूमर सरप्लस कहलाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, आपसे एवरेज प्रोडक्ट ऑफ लेबर पूछ रहा है। एवरेज प्रोडक्ट क्या होता है? आपने जो टोटल प्रोडक्ट बनाया उसको आप लेबर से डिवाइड कर दो, क्योंकि एवरेज प्रोडक्ट किसका पूछ रहा है, औसत उत्पाद वो पूछ रहा है मजदूर ने कितना बनाया, तो उसने जितना बनाया आउटपुट उसको आप उसकी लेबर से डिवाइड कर दो। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कंज्यूमर सरप्लस से आया है, लेकिन क्वेश्चन में क्या कह रहा है, जब प्राइस पी वन से कम होकर पी टू हो जाता है कंज्यूमर सरप्लस आपका क्या होगा। अब आप देखिए कंज्यूमर सरप्लस क्या है, विलिंगनेस टू पे और एक्चुअल पे का डिफरेंस। जब प्राइस घट जाता है तो कंज्यूमर सरप्लस में भी चेंज आएगा। अब ये जो आपका यहाँ पर प्राइस में पी वन पी टू और ये जो आपका सी बी ये वाला जो हिस्सा रहेगा, अब आपका कौन सा, ये वाला, ये जो हिस्सा आपका है यही है कंज्यूमर का कंज्यूमर सरप्लस में होने वाला चेंज है। प्राइस के कम होने पर कंज्यूमर का सरप्लस बढ़ा है, तो इसीलिए हम क्या बोलेंगे, P one P two C B consumer का यहाँ पर आपका सरप्लस कहलाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको उसी तरीके से निकाल सकते हैं कि कंज्यूमर का विलिंगनेस टू पे में से एक्चुअल पे को माइनस कर देंगे, तब आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when total product is maximum, इस तरह के क्वेश्चन बहुत आएंगे, तो इसमें हमारे पास सबसे अच्छा तरीका है आप डायग्राम बनाओ। टोटल प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है और अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट की बात करें तो वो क्या होता है, अगर मैं यहाँ मार्जिनल प्रोडक्ट बनाऊँ तो वो क्या होता है, वो आपका जीरो होता है। मेरा थोड़ा बनना सही नहीं है, यहाँ पर आपका मार्जिनल प्रोडक्ट मैंने बनाया। जब आपका कुल उत्पाद सबसे ज़्यादा होता है उस टाइम आपका सीमांत उत्पाद शून्य होता है, इसीलिए आपका टोटल प्रोडक्ट जब मैक्सिमम है मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Question number eighty three, under the law of variable proportion. जब हम क्या करते हैं, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का मतलब है कि जब आप फिक्स फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर को लगाते हो तो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन लगता है। और प्रोडक्शन की फर्स्ट स्टेज में पूछ रहा है वो, ये आपकी फर्स्ट स्टेज होती है प्रोडक्शन की, ये सेकंड स्टेज होती है और ये आपकी थर्ड स्टेज होती है प्रोडक्शन की। ठीक है, ये आपका टोटल प्रोडक्ट है। तो फर्स्ट स्टेज में आप बताओ, जब आपने फिक्स फैक्टर को भी लगाया हुआ है और वेरिएबल फैक्टर को भी लगाया हुआ है और आपने स्टार्टिंग में क्या किया है, अभी प्रोडक्ट बनाना शुरू किया है, तो आपको क्या होगा, हमेशा क्या होगा, इंक्रीजिंग रिटर्न ही तो मिलेंगे, क्योंकि अभी तो आपने काम शुरू किया है, प्रोडक्शन की फर्स्ट स्टेज ही है, आपने फिक्स फैक्टर भी लगाया है, वेरिएबल फैक्टर भी लगाया है, वो भी अच्छे से काम करेगा। तो आपको फर्स्ट में फर्स्ट स्टेज को हम किस नाम से जानते हैं, इसको हम स्टेज ऑफ इंक्रीजिंग रिटर्न्स के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला हमें मैच करनी है लिस्ट वन को टू से। अब यहाँ पर कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच आप लोगों को पता है वो किसने दी है, मार्शल ने दी है। तो यहाँ मार्शल ने दी है। ऑर्डिनल अप्रोच को हिक्स और हेलन ने दिया है यहाँ पर according to option. Strong ordering ये सैमुअल्सन ने दी है रिवील्ड प्रेफरेंस थ्योरी में। और law of equi marginal utility, ये जो कॉन्सेप्ट है कि कंज्यूमर अपनी इनकम को इस तरह से स्पेंड करता है कि लास्ट यूनिट से मिलने वाली मार्जिनल यूटिलिटी बराबर होती है, ये गोस्टिन ने दिया है। ये आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पचासी के अंदर क्या बोला गया है, which of the following is not a reason of diminishing return to a factor. Diminishing return का मतलब होता है कि जब आप अपने फैक्टर्स को लगा रहे हो, जब आप संसाधनों को लगाते हो प्रोडक्शन में, मान लो मुझे कोई प्रोडक्ट बनाना है, प्रोडक्ट बनाने में ज़्यादा से ज़्यादा अपने संसाधन लगाते हैं। जब हम अपने संसाधनों को लगा रहे हैं उत्पादन करने के लिए, हमारे जो रिटर्न है वो क्या है, डिमिनिशिंग, मतलब घट रहे हैं। जैसे किसी काम पर मैंने एक पर्सन लगाया, वो बहुत अच्छे से कर रहा है, उसके बाद मैं उसी काम पर चार से पाँच छः सात लोग लगा दूँ तो मेरे को मिलने वाला जो रिटर्न है फैक्टर से वो क्या हो रहा है, घट रहा है। अब ये बताना है कि इनमें से कौन सा एक रीज़न आपका नहीं है डिमिनिशिंग रिटर्न का। अगर आपके पास फिक्स फैक्टर की स्कारसिटी हो जाती है, मतलब फिक्स फैक्टर आपके पास कम है, तो आपके रिटर्न घटेंगे ही घटेंगे, तो ये तो रीज़न है। Scarcity of variable factor, question में क्या है, स्कारसिटी ऑफ वेरिएबल फैक्टर। अब आप बताओ हमारे पास शॉर्ट रन के अंदर क्या होता है, सारे के सारे फैक्टर फिक्स होते हैं, सिर्फ लेबर ही क्या होता है, वेरिएबल फैक्टर होता है। तो यहाँ पर जो स्कारसिटी वेरिएबल फैक्टर की होती है, वेरिएबल फैक्टर की कभी भी स्कारसिटी नहीं होती, तो इसीलिए ये एक डिमिनिशिंग रिटर्न ऑफ फैक्टर का एग्जाम्पल नहीं है। बाकी इंडिविजुअलिटी ऑफ फिक्स फैक्टर, कि आप फिक्स फैक्टर को जो है तोड़ तोड़ के नहीं लगा सकते, अगर आप उसको तोड़ते हो या अलग अलग लगाते हो तो आपका जो रिटर्न है वो क्या आएगा, घटेगा, ये सही है। लास्ट भी सही है कि हमारे जो फैक्टर्स होते हैं उनके बीच में सब्स्टिट्यूशन जो होता है वो परफेक्ट नहीं होता, इसकी वजह से हमारे रिटर्न्स क्या होते हैं, डिमिनिशिंग होते हैं। लेकिन ये कहना कि हमारे यहाँ पर स्कार्स फैक्टर जो वेरिएबल फैक्टर है उसकी स्कारसिटी है, तो ये कोई उसका रीज़न नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, law of variable proportion. Variable proportion का मतलब है एक फिक्स फैक्टर लगा है, बाकी सारे फैक्टर फिक्स है और प्लस वेरिएबल फैक्टर को लगाया गया है, शॉर्ट रन का टाइम पीरियड है। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन को हम शॉर्ट रन का प्रोडक्शन फंक्शन बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आइसोक्वांट क्या करता है। आइसोक्वांट जो होता है ये होता है आपका आइसोक्वांट, ये होता है आइसोक्वांट रिप्रेजेंट करता है ऑल those input, ये कैपिटल हो गया, ये लेबर हो गया, तो ये क्या करता है, आइसोक्वांट रिप्रेजेंट करता है all those input combination that are आप प्रोड्यूस कर सकते हो इन इनके कॉम्बिनेशन से, लेबर और कैपिटल के कॉम्बिनेशन से आप अपने आइसोक्वांट पर क्या कर सकते हो, सेम लेवल ऑफ आउटपुट हम बना सकते हैं। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपको क्या करना है, मैच करना है। कंज्यूमर सरप्लस मार्शल ने दिया, कंपनसेशन जो कंपनसेटिंग वेरिएशन है ये आपने देखा है हिक्स ने दिया था। यूटिलिटी इंडेक्स नंबर की अगर हम बात करें, यूटिलिटी इंडेक्स नंबर की न्यूमैन मोरेस्टन ने दी है।
इनपुट आउटपुट मॉडल की बात करें तो लियोन्टिफ ने दिया है। तो आप इस हिसाब से अब ऑप्शंस मैच कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है which of the following is not true about the isoquant. जैसे इंडिफरेंस कर्व की हमने प्रॉपर्टीज की थी वैसे ही आइसोक्वांट होता है। आइसोक्वांट के बारे में क्या चीज सही नहीं है? आइसोक्वांट डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, ये तो सही है, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग ही तो है हमारा, ये मैंने बनाया, ये तो सही है। Isoquant concave to the origin, concave होती है ये वाली शेप। अब आप बताओ आइसोक्वांट कैसा है हमारा? ये हमारा कन्वेक्स टू the origin है, ओरिजिन से कन्वेक्स है, इसीलिए ये हमारा ट्रू नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number ninety. Question number ninety के अंदर क्या बोला गया है? A isoquant for perfect substitute would be. जब हमारे दो फैक्टर्स जो है परफेक्ट सब्स्टिट्यूट हैं या परफेक्ट सब्स्टिट्यूशन की सिचुएशन में आइसोक्वांट की आपको क्या बतानी है? शेप बतानी है। परफेक्ट सब्स्टिट्यूट क्या होता है कि एक को दूसरे की जगह, दूसरे को फर्स्ट की जगह हम यूज कर सकते हैं। तो जिस टाइम पर आपका आइसोक्वांट परफेक्ट सब्स्टिट्यूट होता है तो हमारी जो शेप होगी नेगेटिवली स्लोप होगा और स्ट्रेट लाइन होगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे। ये क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, हमें ऊपर देखना पड़ेगा क्या क्वेश्चन इसने पूछा है। ये कह रहा है आइसोक्वांट जो है डायग्राम में किस चीज को शो करता है। डायग्राम देखना है और इनमें से कौन से ऑप्शन करेक्ट हैं ये आपको बताने हैं। पहले देखते हैं perfect substitute of a factor, perfect complementary of a factor, fix proportion production function. अब आप देखिए जब आपका आइसोक्वांट एल शेप है, जब देखिए आपका आइसोक्वांट एल शेप है, इसका मतलब आपको वाई फैक्टर इतना चाहिए, एल फैक्टर इतना चाहिए। तो यहां पर आपको क्या समझ आ रहा है कि आपका आइसोक्वांट परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री की बात कर रहा है फैक्टर्स की। कॉम्प्लीमेंट्री मतलब अगर आपको वाई फैक्टर जितना चाहिए उतना ही आपको एक्स चाहिए, ऐसा नहीं है कि एक्स को वाई की जगह और वाई को एक्स की जगह आप सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपका पहली बात तो फैक्टर्स कैसा है, परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री है। और दूसरा क्या है, यहाँ पर फैक्टर्स किस रेशो में यूज होंगे, वाई कितना यूज करेंगे, एक्स कितना यूज करेंगे, ये भी पूरी तरह से क्या है, फिक्स है। तो इस डायग्राम के अकॉर्डिंग वहां पर दो ऑप्शन हमारे करेक्ट है, फिक्स प्रोडक्शन फंक्शन वाला, दूसरा कॉम्प्लीमेंट्री वाला। अब हम दिखा ये परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री वाला कौन सा ऑप्शन था हमारा, सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन पूरी तरह से आपका ठीक है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when there is constant return to scale, तो प्रोडक्शन फंक्शन कैसा होगा? कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल का मतलब है कि अपने आउटपुट करने के लिए जिस रेशो में अपने फैक्टर्स को लगाया है आपका आउटपुट इंक्रीज भी उसी रेशो में करेगा। तो आपका प्रोडक्शन फंक्शन कैसा होगा, लीनियर होगा, होमोजीनियस होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, in Cobb Douglas production function elasticity of a factor substitution. Cobb Douglas production function के अंदर आपसे इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन पूछी है, तो कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर जो इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन होती है वो इक्वल टू वन होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a Cobb Douglas production function, यहाँ आपको क्या दे दिया, ये इक्वेशन दे दी कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन की, और आपसे शेयर ऑफ लेबर, लेबर का शेयर बताओ टोटल प्रोडक्शन में कितना है। तो आप देखिए एल के ऊपर क्या है, अल्फा, ये अल्फा क्या दिखा रहा है, आपका लेबर का शेयर टोटल प्रोडक्ट में दिखा रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, change in relative price of two commodity. दो कमोडिटी है, मान लो ये वाई कमोडिटी है या ये एक्स कमोडिटी है, तो अगर इनके रिलेटिव प्राइस में चेंज होता है और लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन हमारी सेम रहती है तो ये क्या कहलाएगा। अब आप देखिए, आप दो गुड्स का रिलेटिव प्राइस चेंज कर रहे हो, मतलब मान लो एक्स गुड सस्ती हो जाती है तो आप एक्स ज़्यादा खरीदते हो, वाई कम खरीदते हो। क्यों? क्योंकि आपको अपनी सेटिस्फेक्शन के लेवल को सेम रखना है। तो ये डेफिनेशन किसकी है, ये आपकी सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट की है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, two factors that determine consumer behaviour. Consumer का जो बिहेवियर होता है उसको कौन से दो फैक्टर डिसाइड करते हैं, तो डिमांड, सप्लाई या बजट लाइन, इंडिफरेंस कर्व। अब कंज्यूमर कब इक्विलिब्रियम में होता है ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। ये उसकी बजट लाइन होती है और ये उसका इंडिफरेंस कर्व होता है। इंडिफरेंस कर्व बजट लाइन को जहां टच करता है उसे कंज्यूमर का बिहेवियर और कंज्यूमर का आपको इक्विलिब्रियम पॉइंट पता चलता है। तो यहाँ पर आपका option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if an increase in real income, real income का इंक्रीज होने का मतलब है आप सौ रुपये कमा रहे थे और उस टाइम कमोडिटी का प्राइस पाँच था, मैं समझाने के लिए बता रही हूँ, तो आपने बीस कमोडिटी खरीदी, अब आप उसी सौ रुपये में प्राइस हो जाता है दो, तो आप ज़्यादा कमोडिटी खरीद पा रहे हो। तो इसका मतलब जब कंज्यूमर की रियल इनकम इंक्रीज हो जाती है और रिडक्शन हो जाए डिमांड फॉर पटेटो, एक बात बताओ, जब आपकी इनकम इंक्रीज हो गई लेकिन आपने पटेटो जो है उसकी जो डिमांड है उसको क्या कर दिया, उसमें रिडक्शन कर दिया और आप मीट की डिमांड ज़्यादा कर रहे हो, इसका मतलब आपको क्या समझ आया? यहाँ आपको ऑप्शन भी देखने की जरूरत नहीं है। जिस प्रोडक्ट की आपने डिमांड को डिक्रीज किया है इसका मतलब वो क्या है, इंफीरियर गुड है, और जिस प्रोडक्ट की आपने डिमांड इंक्रीज की है वो आपकी नॉर्मल गुड है। यहाँ मीट आपका नॉर्मल गुड हो जाएगा और ये जो पटेटोज है ये आपका इंफीरियर गुड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, if all input are increase in same proportion, सारे के सारे इनपुट को आप सेम रेशो में इंक्रीज कर पाते हो कब? ये हम कर पाते हैं लॉन्ग रन में प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर। लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन में हम सारे के सारे रिसोर्सेज को इंक्रीज कर पाते हैं और लॉन्ग रन के टाइम पीरियड को हम law of return to scale बोलते हैं। तो यहाँ पर सेकंड और फोर्थ आपका राइट है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number ninety nine, which of the following is not a reason of increasing return to scale. Question में बोल रहा है नीचे दिए गए ऑप्शंस के हिसाब से किसके कारण आपके रिटर्न्स इंक्रीज नहीं होंगे, ठीक है, नहीं होंगे। तो पहला है indivisibility of a factor, full utilization of fix factor, greater specialization of a factor, dimensional economies. अब आप देखिए, अगर आप अपने फैक्टर्स का फुली यूटिलाइजेशन करें या ग्रेटर स्पेशलाइजेशन करें या डायमेंशन अलग अलग आपको इकोनॉमीज मिले या फिर इंडिविजुअलिटी आपके फैक्टर्स की हो रही है तो आपको इंक्रीजिंग रिटर्न मिलेंगे या नहीं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको एक्सप्लेनेशन के साथ कमेंट सेक्शन में देना है, क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मैं ऊपर आपको समझा चुकी हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपको फिर लिस्ट को मैच करना है, कोड आपको गिवन है। इनपुट आउटपुट आइसोक्वांट ये किसने दिया है? C E S production function, duopoly model, King demand curve. तो इनपुट आउटपुट आइसोक्वांट जो है वो लियोन्टिफ ने दिया है, C E S production function Arrow और चिनरी ने दिया है, ड्यूओपोली का जो मॉडल है वो पॉल स्वीजी ने दिया है, किंग डिमांड कर्व कोर्नोट ने दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following figures show the increasing return to scale. Increasing return to scale का मतलब है आप इनपुट जो है, आप, आप उत्पादन के जो संसाधन है उसको कम रेट से बढ़ा रहे हो, लेकिन आपका जो आउटपुट है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है, उसी को इंक्रीजिंग रिटर्न बोलते हैं। अब आपको मैं चारों क्या दिखा देती हूँ, पिक्चर्स दिखा देती हूँ, आपको बताना है कि ये फर्स्ट पिक्चर है, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा इंक्रीजिंग जो रिटर्न है आपका है। आप पिक्चर बी को देखिए, पिक्चर बी के अंदर आपको इतना इनपुट लगाना पड़ रहा है, इतना आउटपुट हंड्रेड हो रहा है। फिर देखिए आपका जो आउटपुट है वो ज़्यादा बढ़ रहा है और आपको इनपुट बहुत थोड़ा सा बढ़ाना पड़ रहा है। तो पिक्चर आपकी जो बी है ना वो आपके इंक्रीजिंग रिटर्न को शो करेगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number one zero two. One zero two में बोला गया के कैपिटल है, एल लेबर है, डब्ल्यू वेज रेट है, आर रेट ऑफ इंटरेस्ट है, सी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है। आइसो कॉस्ट लाइन जो होती है वो क्या होती है? आइसो कॉस्ट लाइन क्या होती है? जैसे आपकी बजट लाइन होती है कि दो प्रोडक्ट में आप कैसे खरीद सकते हो, वैसे ही एक आपकी आइसो कॉस्ट लाइन होती है कि आपके पास दो फैक्टर हैं, दो फैक्टर्स के मार्केट में प्राइस गिवन है, आप इन दो फैक्टर्स के डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन जो है खरीद सकते हैं, वही आपकी आइसोक्वांट लाइन होती है। तो यहाँ पर सी बाई कैपिटल से क्या मिलती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलती है, cost upon rate of interest, और यहाँ पर सी बाय क्या होता है, लेबर को क्या देनी पड़ती है, वेज रेट देनी पड़ती है, और हम इनका रेशो कर देते हैं C by R divide by C by W, और जब हम इसको ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर आपका C by R into W by C हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका सी से सी कट गया और नेगेटिव रिलेशन होने की वजह से माइनस आएगा बाहर, minus W by R, isocost line का आपका जो स्लोप होगा वो आएगा। तो यहाँ पर माइनस डब्ल्यू बाई are हम देखेंगे किस ऑप्शन में आपके पास गिवन है, तो हम ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन नंबर आप थर्ड को ही देखिए, ये आपका आइसोकोस्ट लाइन का क्या दिया गया है, स्लोप दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पढ़िए, आइसोकोस्ट लाइन आपको क्या दिखाती है? अभी मैंने आपको कहा आइसोकोस्ट लाइन आपको क्या दिखाती है, आइसोकोस्ट लाइन यही तो दिखाती है कि दो फैक्टर्स होते हैं जो आपके, उन दो फैक्टर्स को मार्केट में एक डिफरेंट प्राइस चल रहा होता है, उस पर आप क्या कितना खरीद सकते हो। टू फैक्टर्स को, various combination of two factor that consumer जो है बाय कर सकता है। अब आपको बताना है कि आइसोकोस्ट लाइन के लिए क्या चीज़ बिल्कुल सही है। तो यही फर्स्ट ऑप्शन को देखिए, various combination of two factor that can firm buy with a given outlay. एक गिवन टाइम पीरियड में दो फैक्टर्स के वो सभी कॉम्बिनेशन जो कि एक फर्म खरीद सकती है, वही आपका आइसोकोस्ट लाइन शो करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कंडीशन बतानी है आपको प्रोड्यूसर आपका कब इक्विलिब्रियम में होता है। तो जिस तरह से हमारे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की क्या कंडीशन है, बजट लाइन और आइसोक्वांट टेंजेंट इंडिफरेंस कर्व क्या करना चाहिए, टेंजेंट करना चाहिए कंज्यूमर के लिए। उसी तरह से प्रोड्यूसर के लिए क्या होगा, प्रोड्यूसर के लिए आइसोकोस्ट लाइन होगी ये, और ये आइसोक्वांट होगा, ये टेंजेंट करना चाहिए। वहीं पर आप क्या होगा, आपका प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में होगा। अब आप देखिए किस ऑप्शन में बोला गया, ये वाली कंडीशन भी फुलफिल होती है हमारी कि marginal product of labour upon marginal product of capital W by R, ये भी ठीक है कि marginal product of labour upon W, marginal product of capital upon R, ये भी ठीक है। और यहाँ देखिए आइसोक्वांट टेंजेंट करे, आइसोकोस्ट लाइन को तो मैंने आपको समझाया है, आइसोक्वांट आपका कन्वेक्स होना चाहिए ओरिजिन से, तो ये कन्वेक्स ही तो बनाया है। तो यहाँ सारे ऑप्शन ठीक है, ऑप्शन नंबर डी के साथ आप जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, increase in supply of commodity. इस तरह के क्वेश्चन को डील करने का तरीका है कि आपको ऑप्शंस भी ना पढ़ना पड़े। क्वेश्चन में कह रहा है इंक्रीज कर दो सप्लाई, ये डिमांड है, ये सप्लाई है, शुरू में इंटरसेक्शन पॉइंट यहाँ है, ये आपका प्राइस डिसाइड हो गया, इतना आउटपुट बिक रहा है, ठीक है, ये डिमांड थी, ये हमारी सप्लाई थी। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, सप्लाई को इंक्रीज कर दो। सप्लाई के इंक्रीज होने के बाद क्या हो रहा है, सप्लाई के इंक्रीज होते ही आउटपुट की डिमांड भी बढ़ गई है और क्या हो गया है, प्राइस कम हो गया है। तो आप देखो कि इस ऑप्शन में बोला गया है कि क्वांटिटी डिमांड बढ़ जाए और प्राइस कम हो जाए। तो यहाँ पर देखो decrease in equilibrium price and increase in equilibrium quantity, option number second यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इक्विलिब्रियम प्राइस क्या होता है, जहां डिमांड और सप्लाई आपकी दोनों बराबर होती हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, when there is a fix factor और वेरिएबल फैक्टर, तो लो कौन सा लगता है? शॉर्ट टर्म में आपने देखा है हमारे पास फिक्स फैक्टर भी होता है और वेरिएबल फैक्टर भी होता है, ठीक है। और शॉर्ट टर्म में ही आपके पास फिक्स और वेरिएबल का कॉम्बिनेशन होता है, लॉन्ग रन में तो सारे के सारे आपके वेरिएबल फैक्टर हो जाते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन के नाम से हम इसको जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ में क्या बोल रहा है, इकोनॉमिक कॉस्ट जो होती है हमारी, उसके अंदर हम क्या क्या चीज़ को शामिल करते हैं। तो इकोनॉमिक कॉस्ट जो होती है उसमें हमारी इम्प्लिसिट कॉस्ट, इम्प्लिसिट कॉस्ट का मतलब होता है कि हमारी संसाधन की खुद की लागत है, जो हमारे खुद के संसाधन होते हैं जिनके ओनर हम खुद होते हैं, उस कॉस्ट को हम बोलते हैं इम्प्लिसिट कॉस्ट। एक्सप्लिसिट कॉस्ट होती है जब हम बाहर से संसाधन लें और उस उनको क्या करें, प्रोडक्शन में यूज़ करें, उनको पेमेंट करें, और नॉर्मल प्रॉफिट। तो इकोनॉमिक कॉस्ट के अंदर तीनों ही चीज़ें आती हैं, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का बिल्कुल सिंपल सा आंसर होता है कि नेक्स्ट जो बेस्ट अल्टरनेटिव होता है उसको हम चूज करते हैं और जो उससे पहले वाला होता है उसको सेक्रीफाइस करते हैं, यही उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में बोला गया है the efforts and sacrifice जो ओनर प्रोडक्शन करते टाइम करता है तो उसको क्या बोलते हैं। जब एफर्ट्स और सेक्रीफाइस आते हैं ओनर के तो वो उसकी रियल कॉस्ट होती है। जैसे मान लो एक घड़ा बनाने वाला है, वो उसमें जो घड़ा बनाने में जो टाइम लगाएगा, जो उसको दिक्कत होएगी काफ़ी काफ़ी घंटे तक, तो ये जो सेक्रीफाइस होगा उसका रियल सेक्रीफाइस होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टोटल फिक्स कॉस्ट के बारे में क्या चीज़ सही है। अब आप बताओ टोटल फिक्स कॉस्ट क्या होती है कि आप प्रोडक्शन कितना भी करते रहो आपकी जो कॉस्ट है उसमें कोई चेंज नहीं होगा। ये आपका क्या होती है, ये आपकी क्या होती है, स्ट्रेट लाइन और पैरेलल टू हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following regarding long run cost. Long run की कॉस्ट के बारे में क्या है। लॉन्ग रन कॉस्ट कैसी होती है, ऐसी होती है, it is least cost production for each level of output. Long run में हमारी यही कोशिश होती है कि जितना भी हम प्रोडक्शन करें हमारी जो कॉस्ट आई सबसे कम आए। इसे हम एनवलप कर्व भी बोलते हैं क्योंकि लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट जो होता है ये शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट को अपने अंदर जो है वो इसके अंदर ऑटोमेटिकली वो होते हैं, कवर कर लेता है, तो ये भी सही है। Long run average cost U shape होता है, ये भी सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, cost incur on a factor the quantity of which can neither increase और डिक्रीज। क्या कह रहा है कि आपकी फैक्टर की कॉस्ट आ रही है जिसे ना तो इंक्रीज किया जा सकता है और ना ही डिक्रीज किया जा सकता है। प्रोडक्शन आप इंक्रीज करें या डिक्रीज करें, उसको फिक्स कॉस्ट ही तो बोलेंगे। फिक्स कॉस्ट ही ऐसी कॉस्ट है, आप प्रोडक्शन करो ना करो उसको आप वो क्या रहती है आपकी फिक्स रहती है, वो बढ़ती नहीं है घटती नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में क्या होता है? लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में सम फैक्टर फिक्स होते हैं, कुछ फैक्टर फ्री होते हैं, मतलब वेरिएबल होते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, point of inflection point. Inflection point पता है किसको बोलते हैं? ये मैं आपको डायग्राम से समझाती हूँ। ये मान लो टोटल प्रोडक्ट है, सॉरी नेगेटिव से बन गया, ऐसे बनाते हैं। ये मान लो आपका टोटल प्रोडक्ट है। टोटल प्रोडक्ट देखो यहाँ तक इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है, ठीक है, इंक्रीजिंग रेट से जब बढ़ रहा है, इसके बाद वो डिक्रीजिंग रेट से बढ़ना शुरू कर देता है। तो ये जो पॉइंट होता है जब एक कर्व अपना जो अपनी जो शेप है वो चेंज करता है उसको बोलते हैं इन्फ्लेक्शन पॉइंट। और जब टोटल प्रोडक्ट अपना इन्फ्लेक्शन पॉइंट पर होता है ना, अपनी शेप चेंज करना स्टार्ट करता है, उस टाइम पर अगर हम बात करें ना, हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है, मैक्सिमम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है आपका, मैक्सिमम पे होता है जब पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन आ जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the point at which total product stop increasing at increasing rate and start increasing at decreasing rate. तो उसको क्या बोलते हैं? अभी अभी मैंने आपको बताया कि ये आपका टोटल प्रोडक्ट है, तो टोटल प्रोडक्ट ने यहाँ तक मान लो इंक्रीजिंग रेट से बढ़ा है, तो क्वेश्चन में भी तो ये कह रहा है कि जब आपका प्रोडक्ट जो कि पहले इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा था, अब आपका प्रोडक्ट बढ़ तो रहा होता है लेकिन डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा होता है, और जिस टाइम पर ये ऐसा करना शुरू करता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इन्फ्लेक्शन पॉइंट बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, under the law of variable proportion जब फर्स्ट स्टेज में होती है इंक्रीजिंग रिटर्न्स आपको मिलते हैं। जैसे मैंने आपको पहले दो बार बता दिया ये चीज़ कि ये आपका टोटल प्रोडक्ट है, ये आपका फर्स्ट स्टेज ऑफ प्रोडक्शन है जहां पर आपको जो रिटर्न मिल रहे होते हैं इंक्रीजिंग मिल रहे होते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट की शेप। तो आपको पता होनी चाहिए कि जब आपका टोटल प्रोडक्ट प्रोडक्शन की फर्स्ट स्टेज में है और आपको इंक्रीजिंग रिटर्न्स मिल रहे हैं तो उस टाइम पर सिर्फ आपका एवरेज प्रोडक्ट ही क्या होता है, throughout the stage, throughout the stage आपका एवरेज प्रोडक्ट क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसी वजह से आपके रिटर्न्स भी क्या आते हैं, इंक्रीजिंग आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, in the stage in the second stage of law of variable proportion. Second stage में क्या होता है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन की, तो आपको ये बताना है कि टोटल और मार्जिनल प्रोडक्ट की क्या सिचुएशन होती है। जब क्या होता है, मैं आपको बना के दिखाती हूँ, टोटल मार्जिनल और एवरेज प्रोडक्ट ही बनाती हूँ सिर्फ। तो यहाँ कह रहा है सेकंड स्टेज में मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट की सिचुएशन बताओ। तो आप देखो ये आपका क्या हो गया, मार्जिनल प्रोडक्ट हो गया, जो कि मैक्सिमम कब होता है, जब टोटल प्रोडक्ट क्या होता है, इन्फ्लेक्शन पॉइंट पे होता है। इन्फ्लेक्शन पॉइंट पर ये इसके साथ मैक्सिमम होता है। उसके बाद हमारा क्या है, यहाँ पर ये एवरेज प्रोडक्ट होता है।
ये एवरेज प्रोडक्ट होता है। तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन क्या पूछा था, आपसे क्वेश्चन में ये पूछा है कि second stage of production, second stage of production आपकी यही है ना, सेकंड स्टेज ऑफ प्रोडक्शन ये है, इस जब आपका कर्व ने चेंज कर लिया तो सेकंड स्टेज ऑफ प्रोडक्शन में आपका मार्जिनल प्रोडक्ट क्या है, एवरेज प्रोडक्ट क्या क्या उसकी सिचुएशन है, आपसे क्वेश्चन के अंदर ये पूछा गया है। तो आप देखो बोथ मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट जो है आपके वो डिमिनिशिंग करने लग जाते हैं। सेकंड स्टेज में देखो ये भी गिरने लग गया और ये तो पहले से ही गिर रहा था, मार्जिनल प्रोडक्ट भी गिर रहा है, एवरेज प्रोडक्ट भी गिर रहा है। तो यहाँ पर आपका option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है the law of लो जो आपका वेरिएबल प्रोपोर्शन का एक्चुअली जो प्रोडक्शन होता है किस स्टेज में होता है, फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, या आइदर सेकंड या थर्ड। जो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का मतलब है जब फिक्स फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर को लगाया जाता है और लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन काम कौन सी स्टेज में एक्चुअली करता है। तो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन जो होता है सेकंड स्टेज में वो जो है एक्चुअली जो है वो काम एक्चुअल प्रोडक्शन जो होता है सेकंड स्टेज में होता है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन ये रहेगा, in stage third is also known as a negative return. जो टोटल प्रोडक्ट है ये, इसमें क्या होता है, तीन स्टेज हुई, ये आपका इन्फ्लेक्शन पॉइंट, ये सेकंड स्टेज जब आपका टोटल प्रोडक्ट मैक्सिमम है, इसके बाद आपके रिटर्न्स क्या हो जाते हैं, डिक्रीज हो जाते हैं। इसका रीज़न ये होता है कि जब आप प्रोडक्शन की थर्ड स्टेज में होते हो टोटल प्रोडक्ट आपका क्या है, घटना शुरू, टोटल प्रोडक्ट घटना शुरू हो जाता है, और अगर मैं मार्जिनल प्रोडक्ट की बात करूँ तो वो नेगेटिव हो जाता है। तो थर्ड स्टेज में ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in C E S production function elasticity of substitution आपकी क्या होती है, तो इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन आपकी इक्वल टू वन होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not associated with C E S production function. C E S का फुल फॉर्म है कांस्टेंट इलास्टिसिटी सब्स्टिट्यूशन। जो प्रोडक्शन फंक्शन है इसका संबंध ये किसने नहीं दिया, ये एरो ने दिया है, मिनहास ने दिया है, चिनरी ने दिया है, लेकिन हैरिड ने नहीं दिया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ अगला क्वेश्चन है, मार्जिनल प्रोडक्ट जब अबव होता है एवरेज प्रोडक्ट से तो एवरेज प्रोडक्ट क्या करता है। अब यहाँ वही दोबारा से बना लेंगे, ये आपका मार्जिनल प्रोडक्ट है और उसके बाद ये आपका क्या है, ये आपका एवरेज प्रोडक्ट है। तो यहाँ पर देखिए जब क्वेश्चन में क्या पूछा है, जब मार्जिनल प्रोडक्ट ऊपर है तब आपका एवरेज प्रोडक्ट की क्या सिचुएशन है। तो जब आपका मार्जिनल प्रोडक्ट ऊपर की तरफ है, ज़्यादा है, तो एवरेज प्रोडक्ट तो आपका क्या कर रहा होता है, बढ़ी तो रहा होता है, तो इंक्रीज कर रहा होता है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when the output produce is maximum for a given input, जब आप जो आपके पास संसाधन होते हैं उनसे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट बना पाते हो तो इसको बोलते हैं कि आपकी टेक्नोलॉजी में कहीं ना कहीं एफिशिएंसी है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज हमने आइसोक्वांट के टोटल प्रोडक्ट वाले जितने भी छोटे मोटे क्वेश्चन बनते हैं सबकी प्रैक्टिस कर ली है। आगे हम मार्केट जो डिफरेंट डिफरेंट होती हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स में उनकी प्रैक्टिस आने वाली वीडियोस में करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करो, सब्सक्राइब करो and thank you so much for watching this.